हेलो नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर सुमित कड़वा हाजिर हूं आपके अपने 5 minute show के इस 50वें एपिसोड में। जी हां दोस्तों, अपना आज 50वां एपिसोड है लगातार। आज अगर कोई इस एपिसोड को देख रहा है तो वो पहली बार देख रहा है तो 1 से 50 एपिसोड प्लेलिस्ट में लगा रखे हैं, सारे देखिएगा, आपको निश्चित ही मजा आ जाएगा, कंप्लीट रिवीजन हो जाएगा। तो आज की इस कड़ी में अपन रोग स्टार्ट कर रहे हैं और सबसे पहले अपन जानने वाले हैं परजीवी के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। आज अपन जानने वाले हैं दोस्तों परजीवी की परजीवी क्या होता है और इसके अंदर अपन कैसे चर्चा करेंगे वो अभी मैं बताता हूं। दोस्तों परजीवी क्या होते हैं? ये परजीवी वो जीव होते हैं जो अपने भोजन के लिए दूसरों पर आश्रित रहते हैं, निर्भर रहते हैं। ये जिन पर निर्भर रहते हैं उसको होस्ट कहा जाता है और इनको कहा जाता है परजीवी। यहाँ परजीवी का संक्रमण जो है ये ध्यान रखना इन्फेस्टेशन कहलाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि परजीवी का जो संक्रमण है उसे इन्फेस्टेशन कहा जाता है। ये काफी महत्वपूर्ण बात है। फिर अपन बात करते हैं परजीवी दो प्रकार के होते हैं, एक होता है बाह्य परजीवी, एक होता है अंतः परजीवी। बाह्य परजीवी कौन होते हैं? जो शरीर की बाह्य सतह पर संक्रमण करते हैं वो कहलाते हैं आपके अपने बाह्य परजीवी। और मुख्य रूप से जो आंतरिक अंगों के अंदर संक्रमण करेंगे वो अंतः परजीवी कहलाएंगे और वो पर जो होस्ट है उसकी दिनचर्या को प्रभावित करते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। बाह्य परजीवियों के अंदर अगर अपन कुछ उदाहरण की बात करें तो जैसे उदाहरण आपके लिए हो जाएगा माइट। इसके साथ ही साथ और इंपॉर्टेंट उदाहरण की बात करूं तो हो जाएगा टिक्स यानी चींचड़े। साथ ही साथ दोस्तों और बताऊं तो आपको ध्यान रख लेंगे जों, या इसे आप लाइस कह सकते हैं, या इसी के साथ आपका एक और एग्जाम्पल हो जाएगा मक्खी, जिसे आप फ्लाइज कह सकते हैं। तो अंत में हो जाएगा मक्खी। दोस्तों माइट का संक्रमण जो होता है उसे मैंज कहते हैं और जो मक्खी होती है इसका संक्रमण मियासिस कहलाता है। टिक्स का संक्रमण है दोस्तों वो टिक वरी कहलाता है। और यहां से अगर मैं आपको एक और महत्वपूर्ण बात बताऊं तो इस जोंक या लाइस का जो संक्रमण है वो पेडिकुलोसिस कहलाता है। ये चार बहुत ही शानदार सवाल आपको यहां से याद रह जाएंगे। दोस्तों ये जो मेंज है ये मेंज आपको चार प्रकार की देखने को मिलती है। मुख्य रूप से आपको देखने को मिलती है डेमोडेक्टिक मेंज, डेमोडेक्टिक मेंज आपको देखने को मिलती है ईयर मेंज, इसके साथ ही साथ आपको एक देखने को मिलती है फुट मेंज, यानी पांव के अंदर मेंज है। साथ ही साथ आपको एक और मेंज देखने को मिलती है जिसे कहते हैं हेड मेंज। दोस्तों मुख्य रूप से ये डेमोडेक्टिक और ईयर मेंज जो है ये कुत्ते में देखी जाती है। और यहां से मैं बात करूं फुट मेंज जो है ये आपके मुख्य रूप से किस में देखने को मिलती है, घोड़े के अंदर देखने को मिलती है। और ये जो हेड मेंज है, हेड मेंज आपके दोस्तों किस में देखी जाती है, भेड़ में। अब यहां से मैं आपको और कुछ महत्वपूर्ण बात बताना चाहूं तो वो आपकी रिलेटेड रहेगी किससे, अंतः परजीवियों से। दोस्तों अंतः परजीवी मुख्य रूप से कितने प्रकार के होते हैं? अंतः परजीवी आपको मुख्य रूप से चार प्रकार के देखने को मिलेंगे। सबसे पहले जो अंतः परजीवी होंगे उन्हें अपन पर्णकृमि या ट्रिमेटोड कह देंगे, ट्रिमेटोड या पर्णकृमि। फिर उसके बाद अगर अपन बात करें तो अपन इन्हें क्या कह सकते हैं कि फीताकृमि, फीताकृमि या टेपवर्म इनको कह सकते हैं। और टेपवर्म का मतलब एक और नाम इनके लिए दे सकता हूं, सिस्टोड इनको बोला जाता है। और फिर मैं बात करूं तो यहां पर आपके आते हैं निमेटोड, और ये जो निमेटोड है इनको अपन राउंड वर्म भी बोल सकते हैं। राउंड वर्म के साथ साथ इनको गोलकृमि भी बोला जाता है। एक एक करके इनको अपन देखते हैं। और दोस्तों यहां से जो देखा जाए तो आपको उदाहरण के रूप में बताऊं तो पर्णकृमि के अंदर आपका आता है फेशियोला, साथ ही साथ शिस्टोसोमा, और एक जो है वो आपका आता है एम्फीस्टोम। इनको अपन एक एक करके देखेंगे आगे चल करके। फीताकृमि के अंदर आपका मोनिजिया आता है, जो मोनिजिया है वो आपका किसके अंदर आता है, फीताकृमि में। और जो टीनिया है ये भी आपका किसके अंदर शामिल होता है, फीताकृमि में। साथ ही साथ निमेटोड के अंदर आपको एस्केरिस देखने को मिलेगा, हिमोंकस कॉन्टोर्टस देखने को मिलेगा, और साथ ही साथ आपको इसके अंदर स्ट्रोंगाइलस कॉन्टोर्टस, स्ट्रोंगाइल स्ट्रोंगाइलस वल्गेरिस भी इसी में देखने को मिलेगा। तो ये कुछ बड़े ही महत्वपूर्ण जो चीजें हैं वो इसके अंदर शामिल होती है। फिर अपन एक एक करके देखेंगे, पर्णकृमि, फीताकृमि, निमेटोड, इनके रोग देखेंगे। बाह्य परजीवी के रोग अपन देख लिए हैं।
आपको मैं दिवाली ऑफर के बारे में थोड़ी जानकारी दे देता हूं कि उत्कर्ष की बुकशाला की जितनी भी बुकें हैं उनके ऊपर अप टू 80% डिस्काउंट चल रहा है, जिसमें आपको पता है कि अपनी जो किताब है बहुत ही महत्वपूर्ण, अगर अंतिम समय में कोई भाई यहाँ से pashu parichar की तैयारी कर रहा है और pashu parichar के लिए वो अगर अपने ताबूत में अंतिम कील ठोकना चाह रहा है तो वो ताबूत की अंतिम कील यहाँ से आप ठोक सकते हैं। भर भर के एमसीक्यू दिए हुए हैं, इसके अंदर भर भर के एमसीक्यू मिलेंगे, भर भर के पीवाईक्यू मिलेंगे, यानी आपकी प्रैक्टिस के लिए एक संपूर्ण पुस्तक है जो आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ दोस्तों आपको पता है ट्रिपल धमाका ऑफर चल रहा है जिसमें अप टू 90% डिस्काउंट है उत्कर्ष एग्रीकल्चर ऐप के सभी ऑनलाइन कोर्सेज पे। साथ ही साथ एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिल रही है 3 महीने की और recorded course free with live from classroom courses. साथ ही साथ आप लोग देख सकते हैं कि एलएसए के कोई तैयारी करना चाहता है तो 12 नवंबर से एलएसए के कोर्सेज स्टार्ट हो रहे हैं। ऑनलाइन प्राइस है 2500 रुपये, तो यहाँ से कोर्स आप लोग परचेज कर सकते हैं। साथ ही साथ आप देख सकते हैं एलएसए के लिए मैं शाम को डेली क्लास लेके आता हूँ, शाम को 7:15 बजे, तो यहाँ भी आप लोग जुड़ सकते हैं। फिर बताऊं आपको तो pashu parichar के लिए 75 डेज में 600 रुपये का और प्राइम जो है वो 1100 का है, एमसीक्यू 400 रुपये का है और pashu parichar कॉम्बो 500 का है, तो इसे भी आप परचेज कर सकते हैं। जेट फाउंडेशन 2025 स्टैंडर्ड जो है 3500 का और प्राइम 4500 का। एग्रीकल्चर सुपरवाइजर का जो है आपको 2500 रुपये में देखने को मिल जाएगा। फिर आप देखेंगे एग्रीकल्चर सुपरवाइजर टेस्ट सीरीज 100 रुपये में, जेट 2024 टेस्ट सीरीज 150 में और pashu parichar की टेस्ट सीरीज आपको 200 रुपये में मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, आगे आने वाले जो एपिसोड है उसके अंदर अपन एक एक फीताकृमि और इनसे संबंधित बातें करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।